मुंबई में अब ट्राफिक सिंगनल पर हौन बजाना खत्रे से खाली नहीं होगा क्योंकि मुंबई पुलिस ने इस तरह बेवजा हौन बजाने वालों पर लगाम लगाने के लिए एक नया तरीका अपनाया है मुंबई पुलिस के द्वारा या नहीं पहल शुरू कर दी गई है आईए आपको इस वीडियो के जरीए इस बारे में ज्यादा जानकारी देते हैं दिल ही मुंबई या फिर बैंगलोर कहीं भी हम चले जाए तो सड़कों पर मिलने वाला ट्राफिक किसी को भी बेहाल कर देता है ट्राफिक में फस्ते ही लोग हौन बजाना शुरू कर देते हैं लेकिन अब मुंबई वालों के लिए ऐसा करना खत्रे से खाली नहीं होगा मुंबई ट्राफिक पुलिस ने सड़क पर बेवजा हौन बजाने वालों पर लगाम लगाने और उन्हें सबक सिखाने का एक नया तरीक का खोज निकाला है इसका एक वीडियो भी उन्होंने ट्वीटर पर साजा किया जो जम कर वाइरल हो रहा है आईए आपको पहले वही वीडियो दिखाते है जैसे कि आप देख सकते हैं इस वीडियो के मताबिक अगर कोई वाहन चालक रेड लाइट पर इंतजार के तौरान बार बार अपनी ग करना पड़ रहा है और आप बार बार गाड़ी का हौन बजा रहे है तो ट्राफिक पुलिस रेड लाइट को 50 से बढ़ा कर 70-80 से कर सकती है अपकी जानकारी के लिए बता दे कि दुनिया के सबसे ज्यादा ध्वानी प्रदूशन वाले सहरों में मुंबई का नाम भी शामि होगा क्योंकि मुंबई पुलिस की यह नहीं पहल लोगों को द्वनी रोक करने से रोकेगी आवास करने से रोकेगी मुंबई पुलिस के इस वीडियो के वाइरल हो जाने पर कई जहांगा पर इस कदम के तारीफ की गई तो कही कुछ होन बजाने वालों से जुर्माना कई है जो कि सरानी भी है इस तरह अड़्वानी प्रदूशन रोका भी जा सकता है